अध्याय पाँच। वाक्य। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। जैसे, मैं आम खाता हूँ। गीता पढ़ रही है। शब्दों के गलत प्रयोग से बने वाक्यों का कोई अर्थ नहीं होता, जैसे, हूँ खाता आम मैं। रही है पढ़ गीता। आओ वाक्य बनाएँ। सचिन, जमा, पत्र, जमा, लिखता, जमा, है। सचिन पत्र लिखता है। मैडम, जमा, पुस्तक, जमा, पढ़, जमा, रही, जमा, है। मैडम पुस्तक पढ़ रही है। सरिता, जमा, पानी, जमा, पी, जमा, रही, जमा, है। सरिता पानी पी रही है। हमने पढ़ा और समझा। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। अध्याय पाँच। वाक्य। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। जैसे, मैं आम खाता हूँ। गीता पढ़ रही है। शब्दों के गलत प्रयोग से बने वाक्यों का कोई अर्थ नहीं होता, जैसे, हूँ खाता आम मैं। रही है पढ़ गीता। आओ वाक्य बनाएँ। सचिन, जमा, पत्र, जमा, लिखता, जमा, है। सचिन पत्र लिखता है। मैडम, जमा, पुस्तक, जमा, पढ़, जमा, रही, जमा, है। मैडम पुस्तक पढ़ रही है। सरिता, जमा, पानी, जमा, पी, जमा, रही, जमा, है। सरिता पानी पी रही है। हमने पढ़ा और समझा। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। अध्याय पाँच। वाक्य। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। जैसे, मैं आम खाता हूँ। गीता पढ़ रही है। शब्दों के गलत प्रयोग से बने वाक्यों का कोई अर्थ नहीं होता, जैसे, हूँ खाता आम मैं। रही है पढ़ गीता। आओ वाक्य बनाएँ। सचिन, जमा, पत्र, जमा, लिखता, जमा, है। सचिन पत्र लिखता है। मैडम, जमा, पुस्तक, जमा, पढ़, जमा, रही, जमा, है। मैडम पुस्तक पढ़ रही है। सरिता, जमा, पानी, जमा, पी, जमा, रही, जमा, है। सरिता पानी पी रही है। हमने पढ़ा और समझा। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं।
अध्याय पाँच। वाक्य। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। जैसे, मैं आम खाता हूँ। गीता पढ़ रही है। शब्दों के गलत प्रयोग से बने वाक्यों का कोई अर्थ नहीं होता, जैसे, हूँ खाता आम मैं। रही है पढ़ गीता। आओ वाक्य बनाएँ। सचिन, जमा, पत्र, जमा, लिखता, जमा, है। सचिन पत्र लिखता है। मैडम, जमा, पुस्तक, जमा, पढ़, जमा, रही, जमा, है। मैडम पुस्तक पढ़ रही है। सरिता, जमा, पानी, जमा, पी, जमा, रही, जमा, है। सरिता पानी पी रही है। हमने पढ़ा और समझा। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। अध्याय पाँच। वाक्य। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। जैसे, मैं आम खाता हूँ। गीता पढ़ रही है। शब्दों के गलत प्रयोग से बने वाक्यों का कोई अर्थ नहीं होता, जैसे, हूँ खाता आम मैं। रही है पढ़ गीता। आओ वाक्य बनाएँ। सचिन, जमा, पत्र, जमा, लिखता, जमा, है। सचिन पत्र लिखता है। मैडम, जमा, पुस्तक, जमा, पढ़, जमा, रही, जमा, है। मैडम पुस्तक पढ़ रही है। सरिता, जमा, पानी, जमा, पी, जमा, रही, जमा, है। सरिता पानी पी रही है। हमने पढ़ा और समझा। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। अध्याय पाँच। वाक्य। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। जैसे, मैं आम खाता हूँ। गीता पढ़ रही है। शब्दों के गलत प्रयोग से बने वाक्यों का कोई अर्थ नहीं होता, जैसे, हूँ खाता आम मैं। रही है पढ़ गीता। आओ वाक्य बनाएँ। सचिन, जमा, पत्र, जमा, लिखता, जमा, है। सचिन पत्र लिखता है। मैडम, जमा, पुस्तक, जमा, पढ़, जमा, रही, जमा, है। मैडम पुस्तक पढ़ रही है। सरिता, जमा, पानी।